तो हेलो दोस्तों, क्या हाल है? आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने कंप्यूटर में Windows Update जो ऑटोमेटिक होता है उसको कैसे बंद कर सकते हैं। ये मेथड आप Windows 11 में भी और 10 में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड में Windows button plus R button press करेंगे, जिससे ये रन खुल जाएगा। यहाँ पे आपको टाइप करना है Services.msc। ये टाइप करने के बाद आपको Enter प्रेस करना है। Enter प्रेस करने से ये जो Services टैब है ये खुल जाएगा। यहाँ पे आपको कोई भी एक ऑप्शन में क्लिक करना है और अपने कीबोर्ड में W प्रेस करना है। तो जितने भी W से शुरू होता है Services सारे यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको ढूंढना है Windows Update. तो हम लोग नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Windows Update मुझे मिल गया है। यहाँ पे आपको Double Click करना है और start-up Type जो है यहाँ पे मैनुअल लिखा हुआ है या फिर ऑटोमेटिक हो सकता है। इसको आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके इसको disable करना है और यहाँ पे नीचे आपको अप्लाई मिलेगा, यहाँ पे अप्लाई करेंगे और ओके में प्रेस करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद सेम आपको Windows key plus R press करना है, जिससे रन खुल जाएगा। यहाँ पे आपको टाइप करना है regedit, देखिए ये लिखना है आपको और Enter प्रेस करना है। ये Windows परमिशन मांगेगा, आप यहाँ पे येस करेंगे। येस करने के बाद ये Registry Editor खुल जाएगा। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में पांच ऑप्शन देख पा रहे हैं। यहाँ पे आपको HKEY_LOCAL_MACHINE यहाँ पे जाना है और साइड में जो एरो है इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने से बहुत सारा फोल्डर और आ जाएगा। यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर में जाना है और फिर से एरो में क्लिक करना है। इसके बाद हम लोग को ढूंढना है पॉलिसीज। यहाँ पे देख सकते हैं ये पॉलिसीज है। फिर से आपको क्या करना है, ये एरो में क्लिक करना है। फिर उसके बाद Microsoft, फिर से एरो में क्लिक करना है। नेक्स्ट में Windows में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको right-click करना है Windows में और यहाँ पे न्यू में जाना है। न्यू में जाने के बाद यहाँ पे की ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है और न्यू की आपको क्रिएट करना है। यहाँ पे आपको इसको रीनेम करना है और लिखना है Windows Update, फिर Enter प्रेस करना है। यहाँ पे आपको Windows Update में सिलेक्ट करना है और right-click करना है। फिर से आपको न्यू फिर की में जाना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है AU, कैपिटल में टाइप करना है और Enter प्रेस करना है। उसके बाद आप AU को क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो खाली जगह है, जो राइट साइड में खाली जगह है, वहाँ पे आपको right-click करना है, फिर न्यू में जाना है, फिर यहाँ पे DWORD 32-bit Value में क्लिक करना है और इसको रीनेम करना है। रीनेम में लिखना है NoAutoUpdate, फिर Enter प्रेस करना है। मैं जैसा लिख रहा हूँ वैसा ही लिखना है, आपको कोई भी स्पेस नहीं देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको Double Click करना है और इसका वैल्यू आपको ज़ीरो दिखेगा, इसको आपको वन ऐसे वन करना है। उसके बाद आपको ओके करना है। फिर आपको इसको क्रॉस कर देना है और आपका Windows जो अपडेट है वो permanently बंद हो चुका है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो देख के आपको हेल्प हुआ है। अगर हुआ है तो इस वीडियो में एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।